क्या आपको किसी ने बताया कि एक पतीले में अगर आप तेल को अच्छे से गर्म करके खड़े गरम मसाले डाल के अच्छे से चटका लेंगी चट चट करके, और जब अच्छे से पक जाएँगे तब इसमें आप प्याज डाल देंगी। प्याज को भी अच्छे से आप गोल्डन कर लेंगी और गोल्डन करी हुई प्याज में डाल देंगी बारीक कुटा हुआ कीमा। आधा किलो है, डोंट वरी, सारे मसालों की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। अच्छे से हम ये कीमे को भी मिक्स मिक्स करके पका लेंगे। हाँ भाई, नमक नहीं भूली हूँ मैं, तो नमक भी डाल देते हैं स्वाद अनुसार। नमक अपने हिसाब से ही डालना, नहीं तो कम ज़्यादा हो जाएगा तो फिर बाद में मुझे मत बोलना कि मैंने डिश ख़राब करवा दी। अदरक का पेस्ट डाल देना एक छोटा चम्मच, लहसुन का पेस्ट डाल देना दो छोटे चम्मच, और फिर से करना मिक्स मिक्स मिक्स। गैस का फ्लेम फुल पे ही रखना, इस बात का ख्याल। ये सबसे इजी और सबसे झटपट वाली रेसिपी है, जिसे बनाने के बाद आप कभी भी रिग्रेट नहीं करेंगे कि हमने इसे क्यों बनाया। बहुत ही बढ़िया सी बनती है, सभी को पसंद भी आ जाएगी, तो टेंशन की कोई बात ही नहीं है। अब हल्दी पाउडर डाल देना एक छोटा चम्मच, धनिया पाउडर डाल देना एक छोटा चम्मच, और साथ में मिर्च पाउडर डाल देना है। यहाँ पर कश्मीरी डाल रही हूँ मैं, आप कोई भी डाल सकती हैं अपने हिसाब से। मैंने एक बड़ा चम्मच डाल दिया है, आप ज़्यादा तीखा पसंद करें तो और डाल सकती हैं। बस करना है मिक्स मिक्स मिक्स, गैस का फ्लेम फुल पे रखना। और यहाँ पर हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे। टमाटर से इसमें जो टेंगी टेंगी फ्लेवर आएगा ना, वो इस डिश में चार चाँद लगा देगा। बस लो फ्लेम पर हम इसे अच्छे से मिक्स करके पका लेना है पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट बाद आपको मिलेगा ढाबा स्टाइल बहुत ही आसान और चटपटा वाला कीमा। तो यहाँ पर हमें सिर्फ कीमा बना के रखना नहीं है, हमें इससे कीमा मेथी बनाना है। तो कीमा तो हमारा तैयार है, इसको हम लो फ्लेम पर करके छोड़ देते हैं। इसने तेल छोड़ दिया है, यानी ये बहुत अच्छे से पक चुका है, तो इसे कर देना है साइड में। अब फिर से एक बर्तन लेना है, इसमें तेल डालना है। तेल को अच्छे से गर्म करके इसमें हमें बहुत सारा लहसुन डाल देना है। लहसुन का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है भाजी में और बहुत ही अच्छी और यमी ये बनती है। तो लहसुन को अच्छे से लाइट ब्राउन करने के बाद हमें इसमें डाल देना है खड़ी मिर्च, यानी कि लाल मिर्च और हरी मिर्च। साथ में हमारी भाजी डालेंगे, फुल फ्लेम पर इसे अच्छे से पका लेंगे। और इसमें भी नमक डालना बिल्कुल मत भूलना। नमक डाल के मीडियम लो फ्लेम पर अच्छे से इसे पका लेना 80% तक। फिर जो हमारा कीमा लो फ्लेम पर पक रहा है ना, उसमें ये भाजी को अच्छे से मिक्स कर देना। बस अब क्या है, पाँच मिनट कीमा और भाजी को साथ में पकने देना। और पाँच मिनट बाद तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल ढाबे जैसी, बहुत ही यमी वाली कीमा मेथी। ये नया तरीका है कीमा मेथी बनाने का, और इससे ये फ़ायदा होगा कि आप जब भी कीमा मेथी बनाएंगे तो कभी भी वो कड़वी नहीं होगी। अगर भाजी भी कड़वी रहेगी तो पहले से पता चल जाएगी। जो मेरी पहले कीमा मेथी वाली videos में आपने बहुत सारा प्यार दिया और उसमें कई लोगों के कमेंट आ रहे थे कि भाजी पकने के बाद कड़वी हो जाती है, तो इस तरह से आप बनाएंगी तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं होगी, आपको पहले ही दिख जाएगी। अगर कड़वी भाजी है तो इसमें मिक्स मत करना, कीमा ख़राब नहीं होगा। तो ज़रूर से इसे ट्राई करना और ये हमारा कीमा मेथी कैसा बना मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इस अच्छी वाली नई रेसिपी को ज़रूर ट्राई करने के लिए बोलना। Thank you for watching, and if you are English viewer then please check out our second channel Cook with Heart English, where you get all our recipes in English version.